हाय एवरीवन, सो आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम Accenture के बारे में बात करेंगे डिटेल में, क्योंकि ये बहुत बड़ा अपडेट है Accenture की तरफ से, और उसके बाद हम hirings के बारे में डिस्कस करेंगे। hirings भी काफ़ी सारी हैं इस वीडियो में, बट पहले हम Accenture के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। देखो, जो सबसे बड़ा अपडेट आ रहा है Accenture की तरफ से वो ये है कि Accenture की जो रजिस्ट्रेशन हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टार्ट हो चुके हैं for P A D A role and A S E role और सारे रोल्स के लिए for 2023 and 2024 batch pass outs. Okay, but यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ कुछ क्लियर करना चाहता हूँ। हो सकता है कि आपको और यूट्यूब चैनल्स वाले भी इसके ऊपर वीडियो डालें, बनाएं, बट अभी अप्लाई करने से पहले आपको दो बार अपने दिमाग से सोचना है, क्योंकि अगर आप एक्स, Accenture में अप्लाई करते हो और मान लो कि आपका रजिस्ट्रेशन हो जाता है, तो आपको ये बात याद रखनी है कि जब आप इसमें रजिस्टर करोगे तो रजिस्टर करने के बाद ये लोग फ्रीज में या कूलिंग पीरियड में डाल देते हैं, ठीक है। और अगर मान, मान लिया जाए फॉर 2024 batch अभी रिसेंट में अगर इनके टेस्ट नहीं होते हैं तो आप यहाँ पर एक गंदी कंडीशन में फंस जाओगे, ठीक है। समझ रहे हो इस बात को? क्योंकि अगर मान लो आपने रजिस्टर तो कर दिया बट अभी टेस्ट नहीं हो रहे, हो सकता है कुछ महीनों बाद जाके टेस्ट स्टार्ट हों और तब उससे पहले अगर आप रजिस्टर करो तो वो चीज आपको बेनिफिट करे, ठीक है। तो अभी अगर कोई इसमें सोच रहा है अप्लाई करने की, क्योंकि ये जस्ट अभी रिसेंटली अपडेट हुआ है, मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप लोग इसमें अप्लाई करें अभी के लिए। जो 2023 batch से हैं, 2023 batch, they can apply for this, okay, they can apply for this for 2024 batch, जो कि यहाँ पर मेंशन है, क्योंकि 2023 batch के ऑलरेडी काफी टाइम हो चुका है, एक साल हो चुका है, वो लोग तो यहाँ पर डायरेक्टली रजिस्ट्रेशन कर ही रहे हैं काफी टाइम से। सो मैं यहाँ पर 2023 batch को तो बोल सकता हूँ कि आपके लिए तो यहाँ पर कोई खतरा नहीं है, आप लोग इसमें रजिस्टर कर सकते हो दोबारा से, पूरा पोर्टल अपडेट हो चुका है। But for 2024 batch I would suggest कि आप इसमें अभी अप्लाई ना करें, कि हो सकता है आगे जाके आपकी एप्लीकेशन प्रोसेस में कोई दिक्कत आ जाए और आपको कुछ प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी, जैसे कि 2023 batch के काफी सारे स्टूडेंट्स को यहाँ पर फेस करनी पड़ी है। सो इसलिए 2024 batch अभी अप्लाई ना करें। बाकी न्यू तरीके से पूरी प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है Accenture की तरफ से, ठीक। अब इसमें जो दो चार चीजें हैं वो अभी भी हैं कि अगर 2023 batch में अभी भी कोई बंदा ऐसा है जो Accenture की तरफ से जिसके रेज्यूमे को या तो ब्लॉक किया गया है या उसके डिटेल्स को अभी ब्लॉक में डाला गया है या जो अभी पीरियड में चल रहा है, कूलिंग पीरियड में चल रहा है, वो लोग तो इसमें अभी भी अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है, अभी भी अप्लाई नहीं कर पाएंगे। दूसरी बात, अगर आपको एलिजिबिलिटी का कोई नोटिफिकेशन आता है एलिजिबिलिटी का, तो भी आप ये मान के चलो कि इनिशियल लेवल पे ही आपको रिजेक्ट कर दिया गया है, Accenture आपको एक्सेप्ट नहीं कर रही। अब आपको उसमें ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों हो रहा है, क्योंकि Accenture में खुद में भी दिमाग नहीं है इतना कि वो इतना सोचे, तो आपको भी इतना दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है। तो 2023 batch अगर रजिस्ट्रेशन हो जाता है बहुत अच्छी बात है, नहीं हो पाता है जस्ट इग्नोर। Accenture एकमात्र कंपनी नहीं है, काफी सारी अदर कंपनीज भी हैं, ओके। तो ये सारे अपडेट थे अपने Accenture की तरफ से। इसकी लिंक मैं दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में, बट इसमें केवल कौन अप्लाई करेगा, 2023 batch अभी के लिए। और अगर किसी को अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने का शौक है फ्रॉम 2024 batch, आप अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार सकते हैं और आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है।
Then बात कर लेते हैं एक बड़ी अपॉर्चुनिटी के बारे में। अ, अगर आप देखोगे तो ऐसे मेल्स यहाँ पर लगातार रिसीव हो रहे हैं जो पिछली बार कॉन्टेस्ट कंडक्ट कराया गया था उसके तरफ से फॉर, अ, 2020 से लेकर 2025 बैच तक के लिए। आप देख सकते हो ये शॉर्टलिस्टिंग के मेल हैं आफ्टर द कॉन्टेस्ट। सो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इस बार भी ये कॉन्टेस्ट हो रहा है। सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें कोई भी शॉर्टलिस्टिंग नहीं होती है, सभी लोग जितने रजिस्टर करेंगे सब टेस्ट देंगे। ट्वेंट, अ, एट्थ फरवरी को आपका टेस्ट है। अगर आप देखोगे तो अभी 2 दिन बचे हैं केवल। सो, अ, उससे पहले अगर आप चाहो प्रिपरेशन भी कर सकते हो, प्रीवियस ईयर के आप क्वेश्चंस वगैरह देखो, बाकी सब इसमें एलिजिबल हैं, ठीक है। 2023 batch भी एलिजिबल है, टेंशन मत लेना, 2023 batch एलिजिबल है एम्बर स्टूडेंट्स के लिए, अ, और बाकी के तो ऑब्वियसली यहाँ पर एलिजिबल हैं ही। So do not miss to apply, it is a very very big hiring opportunity. Okay, 4 coding questions देखने को मिलेंगे और सिलेक्शन क्राइटेरिया क्लियरली मेंशन किया है कि, अ, सिलेक्शन क्राइटेरिया में क्लियरली मेंशन किया गया है कि अगर आप एक, अ, जो कट ऑफ है अगर आप उसको पार कर पाते हो तो यहाँ पर आपको आगे की स्क्रीनिंग राउंड के लिए भेज दिया जाएगा, ठीक है। और, अ, ये आपकी ऑब्वियसली परफॉर्मेंस पे बेस रहता है। So, uh, do not miss to apply, it is very very big hiring opportunity. Then we have a next hiring opportunity, uh, from Travelopia. So Travelopia is hiring, uh, and it is a very good role. Talking about this, job location is Bangalore and, uh, जो आपका रोल है वो प्रोडक्ट एनालिटिक्स में होगा, बट जो नॉलेज है उसके बारे में बात कर लेते हैं। So basic knowledge of JavaScript frameworks, HTML, CSS, JavaScript, backend, API development, basic programming skills की रिक्वायरमेंट मांगी है। मिनिमम क्वालिफिकेशन मेंशन किया, bachelor's degree with relevant experience, any relevant certification focused on growth and skills. When you click on apply link, you will be directed to the official page where you can register yourself. Okay, and it is a good hiring opportunity, so do not miss to apply. Very very अच्छी hiring opportunity है। Then we have a hiring opportunity from, uh, Geeks for Geeks. So Geeks for Geeks is hiring for problem setter DSA JavaScript. Okay, so they are hiring for problem setters, so you can apply. And Geeks for Geeks is hiring for many many profiles. So currently, uh, I think future mein we can also expect some more hirings from Geeks for Geeks. Okay, so, uh, you can register for this and you can, uh, paste your, uh, profile if you have competitive profile, uh, uh, competitive programming, uh, some experience, you can paste your resume and submit. Okay, they will prefer the candidates who have good knowledge in data structures and algorithms and have good profile on competitive programming portals. Okay. Then we have a hiring opportunity from OpenGig. OpenGig is hiring for SD intern. Okay, and this is related to OpenGig AI Python internship. So you guys can register for this. Okay, and, uh, all the things you can, uh, mention here, and college branch, year of pass outs, you can everything you can mention and you can submit the. Then we have a hiring opportunity from Sandvine. They are hiring for trainees. So if you want, you can register for this, uh, uh, this also, and it is also a good hiring opportunity. So you can register for this. So I will be putting out all the links in the description so you guys can apply. Thank you so much for watching this video.